दिल पे मेरे तेरा एतबार हुआ है, दिल पे मेरे तेरा एतबार हुआ है, पहले पहले बार मुझे प्यार हुआ है, मुझे प्यार हुआ है। हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? बढ़िया। जब भी हम कुछ खबर सुनते हैं ना और उसमें चाट मसाला लग के आ जाता है, यकीन मानिए उस न्यूज़ को पढ़ने का मज़ा ही अलग हो जाता है। ऐसे में Fahmaan Khan जो है टीवी इंडस्ट्री के जाने माने जो है एक्टर्स माने जाते हैं, जो आपको काफ़ी हिट शो दे चुके हैं। फिर imli हो या फिर म्यूज़िक वीडियो हो या फिर हम ये भी कह सकते हैं धर्मपत्नी जैसा शो भी उनका जो है काफ़ी पसंद किया, लेकिन टीआरपी ना आने की वजह से वो जल्दी बंद हो गया। ऐसे में उन्होंने अपनी सोशल मीडिया के थ्रू तो बता दिया है कि उनका नया प्रोजेक्ट आने वाला है जनवरी के लास्ट में। चलिए जनवरी भी ख़त्म होने को तैयार है, लेकिन उससे पहले उनकी चर्चाएँ किसी एक्टर्स के साथ जुड़ने लगी हैं। वो कोई और नहीं है, वो Karishma Sawant है। yeh rishta kya kehlata कि थर्ड जनरेशन की प्यारी आरोही। भाई जो शुरुआत में जो है abhira को अलग कर दिया था, एक नज़र नहीं भाती थी फैंस को वो, और आज की डेट में भी जो है अगर वो कुछ सोशल मीडिया में कुछ ट्वीट कर देती हैं तो फैंस यही बात कहते हैं, होगी तुम्हारी ड्रामेबाजी शुरू, सबसे ज़्यादा यही ट्वीट में कमेंट किए जाते हैं। ऐसे में कहते हैं ना कि आप नेगेटिव रोल करते हैं तो फैंस आपको नेगेटिव तरीके से ही देखते हैं, अगर आप पॉजिटिव रोल करते हैं तो पॉजिटिव। ऐसे में एक इवेंट में Fahmaan Khan और Karishma Sawant दोनों साथ में देखे गए, काफ़ी मस्ती करते हुए, ऐसा लगा काफ़ी क्लोज फ्रेंड है। ऐसे में फैंस की नज़रें हटने का नाम नहीं ले रही थी। ऐसे में न्यूज़ निकल कर आई शायद दोनों का नया प्रोजेक्ट आने वाला है। अब प्रोजेक्ट शायद में भी म्यूज़िक वीडियो हो सकती है। ऐसे में ये नई जोड़ी भी बन सकती है फिर से जो है टीवी इंडस्ट्री की। ऐसे में खबरों में मानो तो मुझे लगता है वो एक इवेंट में थे और Fahmaan Khan काफ़ी फ्रैंकली हैं, वो अपने फ्रेंड के साथ मस्ती करते हुए कई बार देखे गए हैं। फिर चाहे सुम्बुल हो, मेघा हो या बाकी एक्टर्स हो, उनके साथ सभी के साथ मस्ती करते हुए नजर आते हैं। तो ऐसे में Karishma Sawant के साथ भी उनकी जो कह सकते हैं फ्रेंडशिप जो है ravivaar star parivaar में हुई थी, क्योंकि उन दिनों imli और ये रिश्ता में काफ़ी कंपटीशन दिखाया था। तो ऐसे में मेरी राय तो यही है, लेकिन सोशल मीडिया में न्यूज़ चल रही है, मे भी उनकी म्यूज़िक वीडियो है। काफ़ी कह रहे कहीं डेट वेट तो नहीं कर रहे यार, साथ में स्टारों को देखते नहीं, डेट का नाम पहले आ जाता है। दुनिया में फ्रेंडशिप भी है भाई, कहते हैं ना कि फ्रेंडशिप के बाद ही जो है प्यार शुरू होता है, तो वो तो आने वाले टाइम में पता चलेगा। लेकिन अगर आपने उनकी एक क्लिप देखी है तो आपको क्या लगता है, प्रोजेक्ट है या इवेंट में सिर्फ जो है मस्ती है या फिर आने वाले दास्तान की शो की जोड़ी है? कमेंट करके ज़रूर बताइए। बाकी जानकारी के लिए लाइक सब्सक्राइब दोनों बनता है।